मैं प्रियक्का अग्रवार, Holy Children Public School & Hoster में पढ़ने वाले सभी बच्चों का अर्टिक अभिनादन करती हूँ अच्छा सार मिसे हिंदी जिसमें बच्चों आपकी बाठी कुष्टा क्या खार्तिके आज हम लोग इसका आठमा पार्ट क्रांतिकारिनी गांडी ये पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले आप अपनी स्कूल के चैनल Holy Children Public School & Hoster को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे जिससे आपकी स्कूल से जुड़ा कोई वे इसाइटिंग इंफोनिशन आप तक जल्ग से जल्ग पहुँच है तो आएए मच्चों सोरू करते हैं क्रांतिकारिनी गांडियों क्रांतिकारिनी गांडियों एक 28 साल के की सोरी यहुति की कहानी है जिसने कैसे वीरता दिखाई और अंग्रेजों के छक्ते चुरा दे यह उस समय की कहानी है जब हमारा देश जुलाम था उसे एक जुर्म के लिए न्याने में उपस्तित कराया जाता है और नियाजीज के सामनी पेस किया जाता है। उसमें नियाजीज पर नियाजीज से उसके खिलाब उसके जुर्म बताया जाते हैं। लेकिन वो अपने इस जुर्म को हिसले नहीं माती। क्युकि हमारी उस समय की अंग्रेजी सरकार ली। उस समय जो एक कबीले के संदार थे, कोनाई कबीले, उनके जो प्रिष्ट थी, उसकी ये पुत्री थी, और उसमें पुरोड सालाग को रखा था, बहुत ही सिख्छा के कायकरम के द्वारा, लोगों को अपने देश में आजादी के प्रति, प्रोचसाहित किया था, लोगों को उसके उपर ऐसा जुर्म लगाय गया था, उसने हाठ दस अंग्रेजों को भी मार गिराया, उसके जुर्म के लिए उसको अठारा वर्स की जेल की सजा, नियादीस में सुझाई, और उसे रानी की उपादी, जब वो जेल से छोटी, तो उसे रानी की उपादी भी दी गई, इस प्रकार गांडी वरानी ने देश धन, आप उस धन को जो धन उसे प्रात्वा, उस धन से अपने देश की सेवा हेतु उस धन को दे दिया, तो गांडीम जो की एक पीर बहादुर विरांगना इस्तरी थी, इसके बारे में इस पार्ट में वर्णन है, आप इसे विस्तार से अपनी बुक से एक दो बात रिंड कर सकते हैं, यह आपका चैप्टर क्रात्थी कारेनी कांडीम, इसमें कुछ एक्सरसाइज भी है, जो आपको भूप में भी कंप्लीट करना है, और नो प्रूप में इसे आपका होंबगे, आगले बाट के साथ मैं आपको पास भी आपकोप दयुआ बदाएध।